वेलकम डियर स्टुजेंस इंजिरियर टेक फैमिली में आपका स्वागत है और मैं रहूल राजम बात करेंगी दिल्ली मेट्रो की जो अनसर की आज की है मैं आपको बता दूँगा भी आप किस तरीके से अपनी अनसर की डाउलोड कर सकते हैं तो बने रही है मेरे वीडियो मे नीचे स्ट्रोल करना है और जो नंबर 5 पर आएंगे आप तो वहां पर जाके देखेंगे तो आपको यहां पर दिख जाएगा कि भी DMRC 2018 तो यहां पर आपको नोटिफिकेशन अगर आप देखना चाहते है तो आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं उपर से अगर यहां पर देख सकते हैं सभी ब्रांचिज का इन्होंने नाम लिए तो आपको क्या करना है यहां पर डाउनलोड एडमिट कार्ड ओप्शन दिया है तो वहां पर आपको क्लिक करना है इसके बाद आपके पास एक नया पेज खुलेगा तो आप वहां पर अगर अगर प्रोम के अंदर चला रहे हैं तो आपको एक काम करना पड़ेगा आपको साइड में आपको त्री डोट दिखेंगे तो वहां पर जाने के बाद आपको इसको डेक्स्टोप साइट पे करना पड़ेगा तो इसके बाद आपको यहां पर अपने यूजर आइडी और पासवर्ड एंटर करना ह अगर अपनी user id और password आपको अपनी gmail पर आई हुई है तो वही आपको यहाँ पर enter करनी है तो अपनी gmail id पर जाके अपने password और यह देख लीजिए उसके बाद अगर आपको अपना password नहीं आदा रहा तो आप यहाँ से forget भी कर सकते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर log in पर click करना है login पर click करने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके एक page ख्फिल के आएगा तो यहाँ पर आपका नाम और dmrc अपकी date of worth लिखियोगी उसके बाद आपको यहाँ पर 2線 पक्राओगा qualification detail इसपर click करने के अंदर लास्ट में आप देख सकते हैं qualification paper and answer key option है तो आपको उस answer key पे click करना है click करने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके का page आएका तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि दिली matter requirement 9 अप्रेल से 20 अप्रेल कुछ इनका paper हुआ था पिछले ही महीने तो उसका answer की आप यहाँ से download करना है तो आपको यहाँ पे clicker करना है और click करने के बाद आपकी एक answer key की PDF यहाँ से download हो जाएगी तो आपको अपनी PDF download करनी है और PDF download में आपको दिखा देता हूँ मेरी PDF तो आपको पास कुछ इस तरीके की PDF आएगी तो आपके पास यहाँ पे questions और जो आपका write and score हो यहाँ पर दिखाया हुएगा तो इसके बाद आपको क्या करना है एक बात और बदाता हूँ आप थोड़ा side में slide करेंगे तो उसके बाद एक option और मिलेगा आल का तो वहाँ पर अगर आपको किसी तरीके objection है तो आप यहाँ से अपना objection के लिए क्लिक कर सकते हैं तो अपको इस तरीके के page खुलेगा उसके अंदर आपको एक white color का plus का निसान दिखेगा तो आपको उसके उपर क्लिक करना है तो उसके आप क्लिक करने के बाद आपके पास एक loading होगी तो इसके बाद अगर आपको जिस question में यहाँ से आपको जिजी question में objection है तो वहाँ से आप enter करके यहाँ पर इंटर कर इसको क्लिक कर लेना सर्च करके उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे एक option मिलेगा जिसमें तीन चार option दिये होंगे कि आपको किसी की problem है अगर आपको multi correct answer के problem है तो आप उसके लिए क्लिक करें यहाँ पर आपको remark enter करना है आप कुछ भी enter कर दीजिए कुछ भी नहीं मतलब आपको जो problem आप वो चीज यहाँ पर एंटर करना है उसके बाद यहाँ पर option आएगा browse मतलब आपको जिस तरीके की question में problem है तो आप जो official book वगरा होती है वहाँ से एक document डाउलोड करना और आप वो आपको को यहाँ पर upload करना है ताकि वो इस चीज से match कर सके इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना आपको submit करना है तो thank you students आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको किसी तरीके की और problem है तो आप मुझे comment कर सकते हैं और अगर आप अपने answer है तो वो मुझे कितने marks बने हैं तो thank you students keep learning